Motorola, हाँ यह नाम थोड़ा सुना सुना लग रहा है, Lenovo के अंडर में है अभी Motorola, अब मैं ऐसा बोलने पे मजबूर हूँ, क्योंकि भाया, इंडेय के अंदर Motorola काफे दिनों से कोई भी डिवाइस लाँच नहीं कर रहा है, बट यहाँ पे 20 जून को कनफॉर्म हो चुका है, कि Motorola ए पंच होल डिस्प्ले का रेस चल रहा है, आज इस वीडियो में दोस्तों आप लोगो पकी न्यूज देंगे, कि इस Motorola One Vision में आप लोगो कैसा पंच होल डिस्प्ले मिलेगा, क्या कुछ overall मिलेगा, और क्या यह जो दोनों आप्शन आने वाले है, Nokia 6.2 और Galaxy M40, दोनों के साथ कंपीट कर पाएगा, या फिन नहीं पाएगा, सब को जिस वीडियो में बताएंगे, बट दोस्तों इस चैनल का रिवाज है, कि पहले आपको वीडियो को लाइक करना है, क्योंकर लाइक करने से भाईया, मनोबल बढ़ता है, और मनोबल बढ़ेगा, जब तभी में आप ल दिखने में लगता है, ये motrola one vision, दोस्तों ग्लास ब्यास है, आपको फिंगर्पीन scanner आप लोगँ रियर में मिलता है, और motrola का लोगो फिंगर्पीन scanner पे ही चिपका कर दिया गया है, इहाँ पर आप लोगो टोप लिफ कौने में डूल कामारा मिलता है, फ्रंट का जो जो मम्मी लोग टीका पहनाते है इतना बड़ा यहां पे कुने में वैसा लगता है पंचोल डिस्प्ले देखने के बाद है यह मेरा परस्नल थॉट है अब आपका थोड़ा लग हो सकता है बट देखो यार वैसा ही लगता है मतलब बच्चे के छोटे फेस पे इतना होगा 6.3 इंच का डिस्प्ले है full HD plus resolution के साथ तो भया मतलब उंगली उपर तक कहुंचेगा कैसे हां यह मैं इमेजन कर रहा हूं अभी थक मैंने यूज नहीं किया है यूज करने के बाद ही experience शेयर कर पाएंगे कि भया 21.9 aspect ratio वाला phone यूज करने में कैसा है कैसा है in-hand experience यहा यहां पर दोस्तों Android आप लोग को पाई मिलेगा stock UI मिलेगा जी हां Motorola devices में हमें stock UI मिलता है और बोलते हैं कि updates देंगे बट हो जाता है उसके बाद updates नहीं मिलता है अब लोग मोट रोला के तरफ से यहां पर दोस्तों processor में भी कुछ हटके करने की कोशिश किया है Motorola ने इस बार कोई snapdragon या फिर mediatek का processor नहीं है इस बाद Samsung का processor है Exynos का 9609 octa core processor साथ में 4GB RAM 128GB की storage और आपको hybrid slot के through microSD card लगाने का option मिल जाएगा 3500 image की battery मिलेगी अब सब लोग बोलेंगे कि 300500 कम है भाया देखो image पे मतलब on paper ही आप जल्च कर पाऊगे क्योंकि battery backup दोस्तों काफी सारी पर डिपेंड करता है battery backup तो यहां पर ऐसा जज़ नहीं किया जा सकता है बट अगर on paper आपको जज़ करना है तो यहां साड़ी 3000 कम है क्योंकि competition में हमें 4000-5000 तक का battery मिल जा रहा है तो थोड़ा कम है बट दोस्तों battery backup is different and battery image जो capacity है वो थोड़ा different है तो दोनों में different समझो यार यहां पर cameras के बारे में बात करते हैं काफी interesting camera setups आप लोगों मिलता है rare में दोस्तो 48 plus 5 megapixel का camera है जो 48 megapixel का camera है दोस्तो यह होगा primary sensor f1.7 aperture के साथ और secondary sensor जो 5 megapixel का वो होगा depth sensor मतलब depth measure के लिए front में दोस्तों यहां पर selfie काफी अच्छा दिया गया है मतलब megapixel अगर on paper देखें के हाँ यही तीनों लोगी होते हैं बस यह मतलब सब कोई selfie के दिवाने हैं हरो कोई selfie यहां पर खीचता है भाई तो selfie काफी important है इसलिए 25 megapixel का selfie दिया जा रहा है Motorola One Vision device के अंदर तो यार सब कुछ बता दिया है इस Motorola One Vision के बारे में आप लोग शार्ट से वेट कर रहे होंगे कि price म ही बता रहा हूं कि हाँ यह लीक आया है इधर से उदर से कोई news ऐसा नहीं है यह दूस्तों officially बाहर के country जैसे कि सौदी अरबिया या फिर दूसरे country में लॉंच हो चुका है officially तो उसी के आधारित पर बता रहा हूं कि क्या को specific नहीं है तो सब कुछ confirmed भाया नहीं है कि मैं देखेंगे तो वह 299 यूरो अगर इसको इंडियन करेंसी में convert करेंगे तो पड़ जाता है 23,000 रुपए के आसपास अब देखो 23,000 में थोड़ा मतलब ज्यादा ही हो जा रहा है मतलब हजम ही नहीं होगा 23,000 में बट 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 यहां पर सुन लो कि motorola का अगर आप record देखे देखेंगे तो भाया बाहर से जो price है इंडिया के अंदर थोड़ा कम रखता है हमेशा motorola तो यहां पर इंडिया के अंदर शायर से थोड़ा कम में आ सकता है कितना कम होगा यार होगा तो at least max to max 20,000 तो जाएगा ही but 20,000 में आप मत भूलना दो नए devices आने वाले है जिसके के बारे में बात कर रहा हूं Nokia 6.2 and Galaxy M40 के बारे में बात कर रहा हूं दोनों में ही punch hole display मिलेंगे और specifications तो काफी तगड़े हैं बड़े-बड़े brands के तरफ से आ रहा है दोनों devices तो क्या आपको लगता है यह Motorola One Vision टिक पाएगा या फिर नहीं टिक पाएगा मुझसे अगर सुन करते हैं थोड़ा बातचीत करते हैं चानल को subscribe कर दो यार अगर subscribe नहीं करोगे तो फिर खुशने यार subscribe कर दो बस like कर दो वीडियो को share कर देने वीडियो को मैं मिलूंगा ऐसा ही कि तर दो बिदिए तब तक के लिए दूस्ते बई